हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Guldasta में आपका स्वागत है। आज जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं sabudana वडे बनाने जा रही हूँ। तो इसके लिए मैं एक कटोरा sabudana ली हूँ और इसे मैं अच्छे से एक पानी से धोकर निकालूँगी। इसे बार-बार धोने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसे एक बार ही धोना है। और फिर मैं इसे इसी कटोरे से एक कटोरा पानी डाल करके चार घंटे के लिए भीगने के लिए रख दूँगी। जब तक ये हमारा भींग रहा हो तो हमें ध्यान देने की बात है यहाँ कि इसे बीच में एक या दो बार आप चम्मच से अच्छी तरह से उलट पुलट दें ताकि इसके सभी दाने सॉफ्ट हो जाए भींग करके। हमें sabudana बिल्कुल ही अच्छे से भींगा हुआ और सॉफ्ट चाहिए। तो इसके लिए मैं इसे अब एक बार धो लूँगी एक पानी से और इसमें पानी डाल करके इसे ढक करके चार घंटे के लिए अच्छे से हमें छोड़ देना है ताकि अच्छी तरह से भींग जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, चार घंटे हो चुके हैं और हमारा sabudana पूरी तरह से भींग चुका है। आप देख सकती हैं भींग करके इसकी क्वांटिटी कितनी ज़्यादा हो गई है। और आप भी इसी तरह से प्रेस करके दाने को चेक कर लें कि ये पूरी तरह से भींगा हुआ हो। आज मैं आपको इसके दो तरह के पकौड़े बनाकर दिखलाने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं इसे दो जगह डिवाइड कर लूँगी, उसके बाद मैं बताती हूँ आगे कि और हमें और इसके लिए क्या-क्या लेने की ज़रूरत है। तो ये मैंने दो जगह इसको डिवाइड कर लिया, आधा आधा मैंने इसका कर लिया है। अब मैं आपको बस दिखलाती हूँ कि इसके लिए आगे हमें और क्या-क्या सब चाहिए। तो इसके लिए मैं कुटी हुई मूंगफली ली हूँ, घिसी हुई गाजर, कटी हुई शिमला मिर्च, भींगी हुई इमली और छिली हुई लहसुन, chutney के लिए जीरा साबुत, कटी हुई मिर्च, साबुत मिर्च। मैं दो आलू ली हूँ बड़े वाले, बड़े साइज़ की, लगभग ढाई सौ ग्राम है ये उबले हुए आलू, और लाल मिर्च पाउडर, नमक और धनिया पत्ता धो लिया हुआ। धनिया पत्ता का हमें chutney बनाना है तो मैं इसके पत्ते ही नहीं, सिर्फ आप डंठल भी रखें, जितने भी मोटे-मोटे इसके डंठल हो उसे भी आप धो करके chutney में डालें, उसका टेस्ट अच्छा होता है। chutney बनाने के लिए डंठल फेंकने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसमें भींगी हुई इमली डालूंगी। इमली की जगह आप खटाई के लिए इसमें यहाँ अमचूर या फिर नींबू भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपके अकॉर्डिंग आप जो भी इस्तेमाल करना चाहिए खटाई के लिए वो आप यहाँ डाल सकते हैं। मैं यहाँ भींगी हुई इमली डाल दी हूँ और अब मैं इसमें छिली हुई लहसुन डालूंगी। लहसुन इसमें कंपलसरी नहीं है, अगर आपको नहीं पसंद हो या आप नहीं खाते हो तो लहसुन नहीं डालें। और हरी मिर्च डालना है, मैं थोड़ी ज़्यादा यहाँ डाली हूँ, आप देख लें आपकी मिर्च अगर तीखी हो तो आप मिर्च की क्वांटिटी कम ही रखें। इसी तरह नमक भी आप अपने टेस्ट के अनुसार रखें, नमक को तेज़ ना हो, थोड़ा कम हो तो ऊपर से आप मिला सकती हैं। अब थोड़ा सा पानी डाल करके मैं इसे पीस लूँगी, हमें ये बहुत ज़्यादा पतला chutney नहीं चाहिए।
ये देखिए, अब मैं ये दोनों मिक्स में हमें बाकी की चीज़ें मैं मिला करके इसे हमें मिक्स करना है। तो सबसे पहले मैं इसमें मैश की हुई आलू, आप मैश कर ले या किस ले आलू को, लेकिन अच्छी तरह से मैश होना चाहिए। इसमें हमें कोई भी छोटे छोटे गांठ नहीं होना चाहिए। अब इसमें कटी हुई हरी मिर्च और साबुत जीरा हमें दोनों में डालना है। इसी तरह से बाकी की सामग्री भी हमें इसमें एक एक करके डालती जाऊँगी। सामग्री इसमें जो भी है, ये आप साबूदाना जितना लें उसके हिसाब से ही बाकी चीज़ों का आप ध्यान रखें। तो अब मैं इसमें आधा आधा मूंगफली कुटी हुई डालूँगी और मूंगफली आपको इसी तरह दरदरे ही कूटने हैं। आप चाहें तो बाज़ार में जो नमकीन मूंगफली मिलती है छिली हुई पैकेट वाली, वो आप ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना होगा कि उसके हिसाब से आप नमक डालें। नमक क्योंकि उसमें वो नमकीन होता है, नमक डली हुई रहती है उसमें। मैं यहाँ एक मीडियम साइज़ की गाजर ली हूँ, उसे मोटा किस ली हूँ और उसका पानी निचोड़ दी हूँ, क्योंकि हमें पानी बिल्कुल नहीं चाहिए। और आ, बिल्कुल कटी हुई बारीक इसमें हमें शिमला मिर्च डालनी है। शिमला मिर्च हमें बारीक काटना है, हमें घिसना नहीं है शिमला मिर्च को, तो ये आप ध्यान रखें। इसके बाद आप नमक स्वाद अनुसार, मैं फिर कहूँगी कि आप नमक का बहुत ध्यान रखें। अगर नहीं हो तो आप एक बार मिक्स कर लें अपने मिक्सर को और फिर से आप देख कर थोड़ा हल्का सा चख कर देख लें, अगर नमक लगे तो डालें, क्योंकि अगर नमक तेज़ हो जाएगा तो बिल्कुल ही आपका पूरा बड़ा बर्बाद हो जाएगा। तो नमक का सबसे ज़्यादा हमें ध्यान रखना होता है। मैं यहाँ ऊपर से हल्का सा लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। अगर आपको ये तीखा ज़्यादा नहीं चाहिए तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, ये कंपलसरी नहीं है। ये देखिए, मैंने दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करते समय हमें ध्यान रखना है कि हमें यहाँ एक बूंद भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, ना ही हमें इसमें कोई भी बाइंडिंग एजेंट डालना है। ये देखिए, मैंने chutney पीस ली है। chutney आपको भी इसी तरह का चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं रखना है हमें chutney बनाना और ना ही हमें बनाना है इसे ज़्यादा थिक, क्योंकि chutney हमें ज़्यादा थिक भी नहीं चाहिए। अब मैं अपना तेल गर्म होने के लिए डालूँगी। तो ये मैंने गैस ऑन कर लिया है और मैं तेल गर्म होने के लिए डाल दी हूँ। हम जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है तब तक मैं यहाँ बड़े बना लूँगी। बड़े बना करके हमें तेल हाथों में लगाते हुए चिकने चिकने बड़े हमें बनाने हैं। तो इसका आप ध्यान रखें कि आपके हाथों में सिर्फ तेल लगाएं, पानी नहीं। पानी बिल्कुल नहीं यहाँ हमें इस्तेमाल करना है अपने बड़े के मिक्सचर के लिए। तो इसी तरह से मैं हल्के हाथों से तेल लगाते हुए और बड़े प्रेस करते हुए हल्के से बना लूँगी। बड़ा थोड़ा आप ठीक बनाएँ तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि बहुत पतला बड़े हमें नहीं बनाना है साबूदाने के और हमें हाथों में पानी बिल्कुल भी नहीं लगाना है। आप जब भी ये बड़े बनाएँ तो बिल्कुल हाथ में तेल लगाकर ही आप बड़े बनाएँ, क्योंकि पानी छूने से इसमें हमने जो बॉयल आलू डाला है वो चिपचिपा हो जाएगा और हो सकता है वो तेल में स्प्रेड हो जाए, जब इसे हम गर्म तेल में डालें तो। तो इसी तरह से चारों तरफ़ से अच्छे से चिकना करते हुए हमें सारे बड़े बना लेने हैं। और मैं जिस तरह से बड़े मिक्स बिल्कुल ही हार्ड गूंथी हूँ, इसी तरह से आपका भी थोड़ा सख्त ही होना चाहिए। तो इसीलिए आपका साबूदाना बिल्कुल अच्छी तरह से भींगा हुआ हो, ताकि सारा कुछ जब आप उसमें डाले मसाले तो वो अच्छी तरह से उसी में मिक्स हो जाए। ऊपर से आपको इसमें कोई भी पानी का इस्तेमाल करने की ज़रूरत न पड़े, क्योंकि पानी हमें यहाँ बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है, इसका आप ध्यान रखें। और इसी तरह से आपने, मैं पहले भी बताई हूँ कि इसमें हमने कोई भी बाइंडिंग एजेंट नहीं डाला है, ना ही मैं कोई इसमें बेसन डाली हूँ, ना ही कोई मैदा, ना ही कॉर्नफ्लोर। तो ये हमें नहीं डालना है, हमें सिर्फ हमारे भींगे हुए साबूदाने के में ही सभी चीज़ों को मिक्स करना है। तो इसीलिए हमारा साबूदाना बिल्कुल परफेक्ट हम भींगा हुआ होना चाहिए। ये देखिए, मैं इसमें दोनों मिक्स में से लेकर के दो दो तीन तीन बड़े बनाकर आपको दिखला देती हूँ। और साइज़ भी आप अपने अकॉर्डिंग रखें, जो भी जिस साइज़ का बनाना चाहें, क्योंकि मैं भी दो तीन साइज़ का यहाँ पर मैं आपको बना के दिखला दी हूँ। ये देखिए, हमारा अब तेल गर्म हो चुका है। अब ये आप देख रहे होंगे हल्का सा धुआँ जैसा दिख रहा होगा, तो तेल हमें इतना ही गर्म चाहिए। तेल हमें साबूदाना बड़ा के लिए अच्छा गर्म चाहिए। अब मैं इसमें एक एक कर सारे बड़े छोड़ दूंगी और फ्लेम हमें हाई ही रखना है। आपको इसका खास ध्यान रखना है कि फ्लेम हमें ना तो मीडियम करना है और स्लो तो कभी नहीं करना है। जैसे ही हम साबूदाना बड़े को तेल में छोड़ते हैं तो ते एकदम से हमारा बड़ा बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, क्योंकि भींगा हुआ साबूदाना है और उबली हुई आलू उसमें हम मैश किए हुए हैं, तो ये दोनों मिक्स होकर के काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। तो इससे हम बड़ा इसमें डालें, तुरंत इसे नहीं पलटे, थोड़ी देर के लिए हम इसे अच्छे से पकने दें। आप देख रहे हैं कि मैंने हल्का सा ब्राउन होने दिया है उसका कलर, उसके बाद पलटी हूँ, नहीं तो इसी तरह से आप देख रहे होंगे हल्का सा चिपक सा जाता है और जैसे ही आप कच्चा रहेगा और पलट देंगे बीच में तो वो टूट जाएगा। तो ये हमें नहीं करना है, हमें यहाँ ये ध्यान रखना है कि हमारा जब एक साइड बड़े का ब्राउन हो तभी हम उससे पलटे। और आंच हमेशा हम हाई ही रखें, आंच को हम कभी भी मीडियम या फ्लेम को स्लो नहीं करें।
हमें तेज़ आंच पर ही इसे उलट पुलट करके अच्छे से पकाना है। आप देख सकते हैं कि मैं भी इसे बार बार इसे पलट रही हूँ, तो ये आपको भी करना है ताकि हमें अच्छे से बिल्कुल ही कुरकुरा हमारा ये बड़ा होना चाहिए। तो और आप एक चीज़ का और भी मैं ध्यान रखने के लिए कहूँगी कि आप तेल हमेशा रिफाइंड ही लें। ये sabudana वड़े के लिए आप कभी भी सरसों के तेल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करें, ना ही आप घी लें। घी में भी हल्का सा ये चिपचिपा हो जाता है और sabudana वड़े का सरसों तेल में वो टेस्ट नहीं आ पाता है, तो इसलिए तेल आप रिफाइंड ही लें। अब देखिए हमारा जो मैं पहले डाली थी ये गाजर और शिमला मिर्च का मिक्स वाला बड़ा, वो अब हमारा हो चुका है। तो अब मैं उसे निकाल लूँगी। और इसी तरह से अब जो मैं बाद में डाली थी दूसरा सादे बड़े, वो भी अब हल्का सा होने को है, उसे भी दो चार बार और हमें अलट पलट करना है और उसके बाद मैं उसे भी निकालूँगी। तो कलर आप यही रखिए, गोल्डन ब्राउन। फ्रेंड्स, हमें लगता है कि मुझे आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिले। तो इसी तरह से आप देख रहे हैं कि हमारा अब ये बड़े भी लगभग हो चुका है। इसी तरह आप हम बार-बार उसे पलटते रहिए, नहीं तो हम एक साइड डाल करके बहुत देर तक छोड़ना नहीं है, जल जाएगा आपका ये पकौड़ा। तो आप इसे देखिए, मैं हल्का सा आप देख सकते हैं, चेक कीजिए कि हुआ या नहीं। तो ये अभी थोड़ा सा और होना इसको बाकी है, लेकिन आप नोटिस कर रहे होंगे कि मैंने फ्लेम एक बार भी कम नहीं किया। फ्लेम मैं हमेशा ही हाई रखी हूँ, तो इस चीज़ का आप भी ख्याल रखें कि फ्लेम हमेशा हाई रखें। अगर आप फ्लेम को स्लो कर देंगी तो हमारा sabudana बड़ा सारा सिर्फ तेल बहुत ज़्यादा सक कर लेगा और वो crisp नहीं हो, crisp नहीं होगा। तो हमें crisp बड़े चाहिए। अब मैं स्लो कर दी हूँ फ्लेम को और मेरे सारे बड़े तल चुके हैं। ये देखिए मैंने दो प्लेट में लगा दिए ताकि आपको पता चले दोनों का कलर भी बिल्कुल डिफरेंट दिखने में लग रहा होगा। और बिलीव मी इसके टेस्ट भी दोनों में के बिल्कुल डिफरेंट ही होते हैं। तो आप बना करके एक बार इसे ज़रूर ही टेस्ट करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये हमारा तरीका कैसा लगा, पसंद आया या नहीं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टेस्ट के साथ। तब तक के लिए bye. Thank you for watching my channel. Bye bye.